Hey guys, welcome back to my channel. ये है lecture 15 and in this lecture we discuss how to use schema and model in Mongo. Last lecture में मैंने आपको mongoose का यूज़ करके MongoDB के साथ connect करके दिखाया था। ओके, एंड अब बात करते हैं schema की एंड then model की। तो चलते हैं क्रोम पर और यहाँ पर हम जो ऑफिशियल वेबसाइट है mongoose की वो ओपन कर लेते हैं। तो टाइप करेंगे mongoose, तो यहाँ पर आपको एक वेबसाइट देखने को मिलेगी। ये ऑफिशियल वेबसाइट है mongoose ODM करके। तो इस पर क्लिक करेंगे तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का पैनल देखने को मिलेगा। तो आपने रीड द डॉक्स पर क्लिक करना है। ओके, और यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट है mongoose का वो ओपन हो जाएगा पूरी तरीके से। Then guys यहाँ पर ये पूरा डॉक्यूमेंटेशन है mongoose का, आप देख सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ से भी इसको रीड कर सकते हैं एंड हम भी आपको बताएंगे डिटेल में कि स्कीमाज क्या होता है, कैसे इसका यूज़ करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पर देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या डेफिनेशन लिखी हुई है schema की। Defining your schema. Okay, everything in Mongoose start with a schema. Each schema maps to a MongoDB collection and define the shape of the document within that collection. यहाँ पर तीन पॉइंट उन्होंने कहा है इस डेफिनेशन के अंदर कि mongoose में एवरीथिंग स्टार्ट होता है कि schema के साथ में। ठीक है, यानी कि जब आप कनेक्शन को बिल्ड कर लोगे तो उसके बाद आपको schema का यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, एंड जो schema होता है वो हर एक MongoDB कलेक्शन को मैप करता है। मैप करने से मतलब है कि उनको टारगेट करता है। ठीक है, उनको एसेस करता है। ओके, एंड कलेक्शन के अंदर जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, या आप समझने के लिए टेबल भी बोल सकते हैं। ओके, जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनकी शेप को डिफाइन करता है। शेप को डिफाइन करने से मतलब क्या है कि एक कलेक्शन की डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो डेटा होगा वो किस टाइप का होगा। जैसे यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है title string, author string, body वो भी स्ट्रिंग टाइप होगी। एंड अगर रोल नंबर की बात करें तो वो नंबर टाइप होगा। एंड जो ईमेल है तो वो ईमेल टाइप रहेगा। पासवर्ड जो है वो पासवर्ड टाइप रहेगा। ठीक है, इस तरीके से जैसे यहाँ पर दिया है व्हाट्स नंबर टाइप रहेगा, फेवस भी नंबर टाइप से रहेंगे। तो इस तरीके से schema क्या करता है, कलेक्शन के डॉक्यूमेंट्स की शेप को डिफाइन करता है। ओके, अब थोड़ा और डीप में बात कर लेते हैं कि schema होता क्या है। ओके, तो मैंने यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। थोड़ा इसको मैं जूम कर लेता हूँ। I think अब आपको जो है सही से दिख रहा होगा। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट है guys, a mongoose schema define the structure of the document. ठीक है, एक जो mongoose schema होता है वो डॉक्यूमेंट की स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है। स्ट्रक्चर को डिफाइन करने से मतलब क्या है कि जो भी हमारा डॉक्यूमेंट है कलेक्शन के अंदर उसकी स्ट्रक्चर कैसी रहेगी, यानी कि उसकी शेप कैसी रहेगी, उसके अंदर किस प्रकार का डेटा ऐड होगा, स्ट्रिंग टाइप होगा, नंबर टाइप होगा। दूसरा डिफ़ॉल्ट वैल्यू को डिफाइन करता है, ठीक है, एंड वैलिडेटर को। मैं आपको बताऊंगा कि डिफ़ॉल्ट वैल्यू कैसे यूज़ होती है schema के अंदर एंड वैलिडेटर का यहाँ पर क्या मतलब है, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट है कंटेंट लिस्ट ऑफ फील्ड। बिल्कुल एक जो schema होता है, क्योंकि वो schema कहाँ पर अप्लाई होगा एक तरीके से, बेसिकली schema करता है वो डॉक्यूमेंट की शेप को डिफाइन करता है। तो कंटेंट लिस्ट ऑफ फील्ड यानी कि वहाँ पर फील्ड की एक लिस्ट भी होती है, ठीक है, वो कुछ भी हो सकते हैं, नेम, क्लास, रोल नंबर, अभी तक जो हम फील्ड कर, क्रिएट करते आए हैं वो सब schema कंटेन करता है, ठीक है। How the data is organise, schema के थ्रू हम ये भी जान पाते हैं कि किस तरीके से हमें डेटा को ऑर्गेनाइज करना है। ऑर्गेनाइज करने से मतलब है कि हमें एक डेटा की वैल्यू, जैसे कि मान लीजिए किसी का नेम है, ठीक है, एक प्रॉपर्टी है, एंड फॉर एग्जांपल मान लीजिए यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल दिया हुआ है नेम रोल नंबर क्लास का, तो एक प्रॉपर्टी है पूरी नेम नेम स्ट्रिंग की, ये पूरी एक फर्स्ट प्रॉपर्टी है, ठीक है। यहाँ पर कीवर्ड नेम है एंड इसकी वैल्यू वो मतलब जो मैंने इसको ऑर्गेनाइज किया है एज ए स्ट्रिंग ऑर्गेनाइज किया है, यानी कि मैंने बताया कि जो नेम है वो स्ट्रिंग की फॉर्म में होना चाहिए, जो रोल नंबर है वो नंबर की फॉर्म में होना चाहिए, क्लास जो है वो स्ट्रिंग की फॉर्म में होनी चाहिए, एक्टिव जो है वो बुलियन की फॉर्म में होना चाहिए। यानी कि मैंने यहाँ पर डेटा को क्या किया है, वो ऑर्गेनाइज किया है। तो ये किसकी हेल्प से कर पाते हैं, हम schema की हेल्प से कर पाते हैं कि हमें किस तरह से डेटा को ऑर्गेनाइज करना है। ओके, देन यहाँ पर हमारा जो फोर्थ पॉइंट है वो है how the element is related to each other, ठीक है। ये थोड़ा सा बाद का पॉइंट है, लेकिन अभी के लिए समझ लीजिए कि हम schema की हेल्प से किस तरीके से डॉक्यूमेंट्स का जो जो यहाँ पर जो एलिमेंट है, ठीक है, यानी कि जो फील्ड है, जो डेटा है, वो किस तरीके से एक दूसरे से रिलेट करता है। ये थोड़ा सा बाद में समझ में आएगा पॉइंट, अभी के लिए इसको स्किप कर दो। फिफ्थ पॉइंट है यहाँ पर data is stored in unstructured form. Basically होता क्या है कि जो हमारा डेटा, हमारे पास जो डेटा होता है डेटाबेस में ऐड करने के लिए, वो पहले वो हमारे पास अनस्ट्रक्चर्ड फॉर्म में होता है। कैसे अनस्ट्रक्चर्ड फॉर्म का मतलब क्या है, मान लीजिए एक प्रिंसिपल है, उसने आके डेवलपर से कहा कि भाई ये हमारे स्टूडेंट हैं, ठीक है, इनका name, roll number, class, active, ये उनकी सारी डिटेल है। वो एक पूरी एक लिस्ट दे देता है, ठीक है। अब जो वो लिस्ट में जो डेटा रहता है वो एक अनस्ट्रक्चर्ड फॉर्म होती है। अनस्ट्रक्चर्ड फॉर्म से मतलब है कि हमें पता ही नहीं होता कि किस टाइप का डेटा है, ठीक है। तो schema की हेल्प से हम क्या करते हैं, उस अनस्ट्रक्चर्ड डेटा को स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में करते हैं। स्ट्रक्चर्ड फॉर्म से मतलब क्या है कि हम वहाँ पर बताते हैं schema के अंदर कि ये जो नेम है वो स्ट्रिंग की फॉर्म में होगा, रोल नंबर जो है वो नंबर की फॉर्म में होगा। यानी कि कॉन्क्लूजन कुल मिलाकर यही निकल के आ रहा है कि schema एक कलेक्शन की डॉक्यूमेंट की शेप को डिफाइन करता है, ठीक है। मेन पॉइंट ये निकल के आ रहा है कि जो schema है वो ये बताता है कि डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो डेटा है वो किस टाइप का होगा, उसका टाइप क्या रहेगा, इंटीजर रहेगा, स्ट्रिंग रहेगा या फिर नंबर रहेगा, बुलियन रहेगा, ठीक है, ये बताता है schema. ओके, सिक्स पॉइंट भी देख लेते हैं। For use schema data is put in structure form, ये हो गया। ओके, अब कोड के थ्रू समझते हैं इस चीज़ को। पहला था कि mongoose schema define the structure of the document, document के स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है स्कीमास। ओके, तो चलते हैं कोड पर। ठीक है, यहाँ पर गाइस ये एक फंक्शन है, कनेक्शन नाम का हमने एक फंक्शन बिल्ड किया था और इसके अंदर हमारा ये कोड है, तो सेम एज यही फाइल रहेगी। ओके, उसके जस्ट बाद जहाँ पर हमने कनेक्शन को बिल्ड किया था, ये कोड के बाद कैच के जस्ट बाद यहाँ पर हम एक कमेंट डालेंगे schema. Okay, and then guys मुझे यहाँ पर क्या करना होगा, मैं कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज़ करके एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा स्टूडेंट schema के नाम से। ठीक है, एंड यहाँ पर मुझे कंस्ट्रक्टर क्रिएट करना पड़ेगा, न्यू का यूज़ करेंगे एंड mongoose, देन उसके बाद डॉट, और यहाँ पर मैं कॉल कर लूँगा schema फंक्शन को। ठीक है, अब ये यहाँ पर schema क्रिएट हो चुका है, ये सिंटैक्स है इसका, एक लाइन में यहाँ पर schema क्रिएट हो चुका है। अब इस schema फंक्शन के अंदर हम यहाँ पर यूज़ करेंगे कर्ली ब्रेसेस का, और, और यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट की स्ट्रक्चर को डिफाइन करेंगे कि जो डॉक्यूमेंट है हमारी उसकी स्ट्रक्चर किस प्रकार की है। तो मैं कंट्रोल सेव कर एस कर देता हूँ अभी के लिए। मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि जो नेम है उसका टाइप हो स्ट्रिंग। ओके, कॉमे के थ्रू सेपरेट करेंगे। एंड जो रोल नंबर है उसका टाइप क्या हो, नंबर। ठीक है, नंबर हो। और जो क्लास है उसका टाइप क्या हो, वो भी क्या रहेगा, स्ट्रिंग रहेगा। ठीक है, एंड ये स्टूडेंट एक्टिव है कि नहीं है, तो यानी कि हाँ नहीं में बात होगी, तो उसके लिए क्या होता है, बुलियन। क्योंकि बुलियन क्या करता है, ये तो अगर कोई एक्टिव होगा तो ट्रू वैल्यू रिटर्न करेगा, अगर कोई एक्टिव नहीं होगा स्टूडेंट तो फॉल्स वैल्यू रिटर्न करेगा। ओके, और यहाँ पर मैं एक और फील्ड ले लेता हूँ डेट। ठीक है, और इसका मैं टाइप बता देता हूँ डेट का क्या, डेट का टाइप ऑब्वियसली क्या होगा, डेट ही होगा। ठीक है, और इसको मैं एज ए डिफ़ॉल्ट वैल्यू रख देता हूँ कि भाई मुझे नहीं पता इसकी वैल्यू क्या है, स्ट्रिंग है कि नंबर है क्या है, तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू में मैं डाल देता हूँ डेट।
डेट नाउ, बेसिकली एक मेथड है एक तरीके से। ये क्या देगा, यहाँ पर डेट देगा, ठीक है, जो करंट डेट होगी और टाइम होगा वो ये देगा, ठीक है, इस स्टूडेंट का, जो भी स्टूडेंट होगा उसका करंट डेट और टाइम देगा ये। ओके, तो यहाँ पर तो हमने क्या किया, यहाँ पर हमने schema का यूज़ करके डॉक्यूमेंट की शेप को डिफाइन कर दिया कि यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट के अंदर जो डाटा रहेगा वो किस प्रकार का डाटा रहेगा, स्ट्रिंग रहेगा, नंबर रहेगा या फिर बुलियन रहेगा या फिर डिफ़ॉल्ट रहेगा। ओके, आई थिंक गाइस आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से schema वर्क करता है एंड किस तरीके से schema डॉक्यूमेंट के स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है एंड शेप को डिफाइन करता है। आई थिंक आपको schema समझ में आ गया होगा। ओके, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे अबाउट द मॉडल एंड वहाँ पर हम डेटाबेस को ऐड करके भी दिखाएंगे MongoDB में by using of schema and model, यानी कि दोनों फंक्शन का वहाँ पर यूज़ होने वाला है, schema का भी एंड मॉडल का भी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।